टीबी यानी ट्यूबरकुलोसिस एक ऐसी घातक बीमारी है कि दुनिया भर में लाखों लोग इससे हर साल अपनी जान गंवा देते हैं। लेकिन ये भी जानना ज़रूरी है कि टीबी का इलाज मुमकिन है और आज हम इसी पर बातचीत करने वाले हैं। इसके लिए हमारे साथ आज स्टूडियो में खास मेहमान मौजूद हैं, आइए उनका स्वागत करते हैं। हमारे साथ है doctor Rupak Singla, head department of chest, National Institute of TB and respiratory disease, Mehrauli. आपका स्वागत है हमारे कार्यक्रम में।
साथ ही welcome करना चाहेंगे डॉक्टर पारुल मृगपुरी का। नमस्कार डॉक्टर साहब, assistant professor department of pulmonary medicine, Vallabh Bhai Patel chest institute Delhi से।
तो डॉक्टर, सबसे पहले ये समझना चाहेंगे हम कि टीबी सरल भाषा में अगर इसको समझने की कोशिश की जाए कि किस तरीके की बीमारी है और क्यों इतनी इसको घातक कहा जाता है कि इतने लोग हर साल अपनी जान गंवा देते हैं।
एक्चुअली ट्यूबरकुलोसिस एक संक्रामक रोग है जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को हो जाता है। जब टीबी का मरीज खांसता है, छींकता है, बोलता है तो टीबी के कीटाणु उसके मुंह से निकलते हैं, नाक से निकलते हैं और दूसरा आदमी जब उसमें सांस लेता है तो उसके अंदर चले जाते हैं। आमतौर पे शरीर की जो हमारी इम्यूनिटी है उसको कंट्रोल कर लेती है, उनको टीबी डिजीज़ नहीं होती है।
ओके।
बट कुछ पेशेंट्स ऐसे हैं, कुछ आम लोग ऐसे हैं जब इम्यूनिटी किसी वजह से कम है तो वो शरीर में जाके टीबी का रोग कर देता है। और ये जब लंग्स में जाते हैं तो लंग्स के अंदर लंग्स की जो टीबी है वो करीब सौ में से करीब पचासी नाइन्टी परसेंट में लंग्स में होती है और करीब दस पंद्रह परसेंट लोगों में ये शरीर के किसी भी हिस्से में हो सकती है, जो कि एक आम आदमी को नहीं मालूम।
जी जी, यानी ये भी एक मिथ्या है कि ट्यूबरकुलोसिस सिर्फ फेफड़ों की बीमारी है, नॉन पल्मोनरी टीबी भी हो सकती है।
हम्म।
लेकिन यदि आप टीबी पर कोई सवाल करना चाहें तो आप हमें फ़ोन कर सकते हैं। हमारा फ़ोन नंबर नोट करें, शून्य एक एक दिल्ली का एस टी डी कोड और नंबर है दो तीन शून्य नौ सात पाँच तीन दो।
ज़ीरो डबल वन हमारा एस टी डी कोड है and number is two three zero nine seven five three two. तो आपके कुछ सवाल हैं तो आप तुरंत कॉल कीजिए, हमारी फ़ोन लाइंस खुल चुकी हैं।
जी, तो डॉक्टर पारुल, जैसे कोरोना आया तो हमने कहा जी कोरोना वायरस है, या पोलियो होता है तो हम कहते हैं जी पोलियो वायरस है, तो टीबी वायरस नहीं बैक्टीरिया है?
टीबी बैक्टीरिया है, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस इसका नाम है, जो ये वैरायटी है एक बैक्टीरिया की, जिसकी वजह से जो है ये बीमारी होती है। और ये बहुत ही नोटोरियस किस्म का बैक्टीरिया है क्योंकि इसको ख़त्म करना बहुत मुश्किल होता है। आमतौर पर अगर आपको कोई वायरल इलनेस होती है तो आप दवाई लेंगे वो हफ्ते में चला जाएगा, लेकिन माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस से अगर आप इन्फेक्टेड हैं तो जो मिनिमम इलाज है वो छः महीने का होता है।
हम्म।
अच्छा, छः महीने से कम है ही नहीं इलाज?
छः महीने से कम नहीं है। जो मिनिमम ट्रीटमेंट है टीबी के लिए वो सिक्स मंथ्स के लिए होता है।
हम्म। मतलब उससे ज़्यादा भी समय लग सकता है।
लग सकता है क्योंकि टीबी भी कई तरीके का होता है, ड्रग सेंसिटिव टीबी है, ड्रग रेजिस्टेंट टीबी है। तो जो ड्रग सेंसिटिव या आप आम भाषा में बोल लीजिए कि सिंपल टीबी अगर आपको है तो भी मिनिमम ट्रीटमेंट सिक्स मंथ्स का होगा।
जी, लेकिन अगर डॉक्टर साहब कीटाणु चला गया, बैक्टीरिया, जरूरी नहीं कि मुझे टीबी की बीमारी हो।
नहीं, उसमें दो चीज़ें होती हैं। एक होती है टीबी इन्फेक्शन कि कीटाणु शरीर में गया और कहीं ना कहीं छुप गया, बॉडी की इम्यूनिटी ने उसको कंट्रोल कर लिया और वो वहाँ पे अपनी सुप्त अवस्था में बैठा हुआ है।
जब कभी भी इम्यूनिटी किसी वजह से कम होगी तो उभर के आ सकता है। और टीबी हम डिजीज़ कहते हैं जबकि उसने जाके अपना मल्टीप्लाई किया, शरीर के डिफरेंट हिस्सों में गया और लंग्स को डैमेज करना शुरू किया, बाकी हिस्सों को डैमेज करना शुरू किया, इसे हम कहते हैं कि इसे टीबी डिजीज़ हो गई है।
जी।
तो डॉक्टर पारुल, अगर बॉडी में मान लीजिए वो टीबी की वो शुरुआत होनी शुरू हो गई है तो वो क्या सिग्नल्स हमारी बॉडी देगी जिससे हमें अंदाज़ा लगे कि
जो टीबी के मेन लक्षण हैं इसमें बुखार है, खांसी है, आपकी बलगम में खून आना है, नाइट स्वेट्स है, ये सब टीबी के लक्षण में आता है। लेकिन कोई भी खांसी अगर आपको दो दिन में दो दिन के लिए खांसी है तो वो टीबी के लिए नहीं मानी जाएगी, कम से कम दो हफ्ते तक खांसी रहनी चाहिए। बाकी लक्षण हो जाएंगे जैसे कि वज़न कम होना, भूख कम लगना, ये सब टीबी के लक्षणों में आता है।
जी, हमने वो ऐड भी देखी है दूरदर्शन पर कि अगर दो हफ्ते से ज़्यादा खांसी है तो आप टीबी की जांच कराएं। अब जांच में ये बलगम की जांच आती है, तो डॉक्टर साहब बलगम कैसे हम कैसे कलेक्ट करें, किन बातों का ध्यान रखें कि ठीक से वो जांच हो पाए?
ये बहुत सिंपल है, उसमें एक उसको एक बॉटल दी जाती है जो हमारे जो टीबी के जो जो जगहें हैं जहाँ इसकी जांच होती है, और पेशेंट को हम ये इंस्ट्रक्शन देते हैं कि अच्छी तरह खखार के, ताकि अंदर की बलगम बाहर आए, खाली मुंह का थूक ना आ जाए। बस पेशेंट को सिर्फ इतना ध्यान रखना है कि अच्छी तरह खांसी करके और उसको निकाले। और वो फिर बहुत सिंपल सी जांच है जो माइक्रोस्कोप के नीचे इसके बैक्टीरिया को देखे जाते हैं और उससे पता चल जाता है कि टीबी है कि टीबी नहीं है।
okay.
डॉक्टर साहब फरीदाबाद चलते हैं, इंदरप्रीत जी हैं फोन लाइन पर। Hello
Sir, my question is regarding my husband. He is 47 years old. He is having uh, uh, fibrosis of the lung and calcification. Actually उन्होंने जब स्पुतनिक एंटी वैक्सीन लगवाई थी उसके बाद से उनको बायलेटरल चेस्ट पेन है और डॉक्टर्स को दिखाया है और वो कह रहे हैं कि it may be because of TB और it may be because of other reasons. तो डॉक्टर साहब से मैं यही पूछना चाहूँगी कि uh, इसके क्या रीज़न है और क्या ट्रीटमेंट है, क्या करना है?
डॉक्टर साहब
ये बहुत अच्छा सवाल है, खासकर कोविड के बाद ये कई लोगों को ये दिक्कतें आई क्योंकि लंग्स में जो कुछ चेंजेस आ जाते हैं, जैसे उन्होंने बताया फाइब्रोसिस है, कैल्सिफिकेशन है, और वो टीबी के बाद भी इसी तरह के उसमें आते हैं। तो इसका सिंपल है कि अगर उनको सिम्टम्स हैं तो आप उनकी बलगम की जांच करवाइए, सिर्फ एक दिन नहीं दो दिन कम से कम करवाइए। उसमें अगर टीबी के कीटाणु आते हैं इसका मतलब उनको टीबी है, और टीबी कीटाणु नहीं आते तो टीबी के चांसेस कम हो जाते हैं।
अच्छा। एक बार बलगम की जांच से काम नहीं चलेगा?
जी नहीं, क्योंकि इसकी जो शेडिंग है वो इंटरमिटेंट होती है।
अच्छा।
तो कम से कम दो बार और कई बार तीन बार भी करवानी पड़ती है।
तो कोई ब्लड टेस्ट नहीं है टीबी की जांच के लिए?
नहीं, इसके लिए ब्लड टेस्ट एज सच कोई नहीं है अधिकतर, वो जो है लेकिन वो सिर्फ ये इंडिकेट करेंगे it could be, but better है कि स्पुटम की जांच की जाती है।
जी, आजकल जैसे डॉक्टर टेक्नोलॉजी बहुत एडवांस हो गई है, तो टीबी को लेकर भी क्या कुछ ऐसी एडवांस टेक्निक्स आई हैं जिसके ज़रिए इलाज जो है वो सुलभ हो गया?
अब बहुत कुछ आ गया है। अगर आप पूरा साइकिल देखेंगे टीबी की ट्रीटमेंट का, तो जब शुरू हुई थी टीबी की ट्रीटमेंट तो डेढ़ डेढ़ दो दो साल लोगों को दवाइयाँ खानी पड़ती थी, पर टाइम के साथ अब हमारे पास नई ड्रग्स I हैं जिससे जो कोर्स है टीबी की ट्रीटमेंट का, स्पेशली जो ड्रग रेजिस्टेंट टीबी है जिसके लिए दो दो साल का इलाज हुआ था, अब कुछ लोगों में संभव है कि वो छः महीने का इलाज, नौ महीने का इलाज, ग्यारह महीने का इलाज इस तरीके से करके ठीक हो सकते हैं।
हम्म। हम्म।
जहाँ तक वैक्सीन्स की बात है, बहुत रिसर्च चल रहा है, लेकिन अभी तक हमारे पास कोई वैक्सीन नहीं है कि हम बोलें कि उसे लगा लेंगे तो आपको टीबी नहीं होगा।
पर डॉक्टर पारुल, वो जो बीसीजी वैक्सीन लगती है नवजात को, वो किस लिए है फिर?
सी, बीसीजी एक वैक्सीन है जो कि बेसिकली नवजात को बचाएगी सीरियस फॉर्म ऑफ टीबी से।
ओके।
अच्छा,
दो साल का होने के बाद जो है उसका काम करना बहुत कम हो जाता है, तो BCG vaccine mainly serious form of TB से बचाने के लिए है, वो भी दो साल से कम उम्र के लिए।
अच्छा। तो जो डॉक्टर साहब आपने बताया था पल्मोनरी है टीबी, नॉन पल्मोनरी, और डॉक्टर साहब ने एक और जोड़ दी ड्रग रेजिस्टेंट, तो जो बीसीजी वैक्सीन है वो क्या इन सबसे बचा सकती है?
हम्म।
उस बारे में देखिए शोध नहीं हुआ है, लेकिन ये जैसा डॉक्टर साहब ने बताया, जो नवजात शिशु है या दो साल की उम्र तक, ये तो प्रूवन है कि स्टडीज़ ने कहा हमें कि उनको टीबी होने से, खासकर जो दिमाग की टीबी है, सीरियस टीबी है, उससे इसको बचा देगी। बट धीरे धीरे जैसे टाइम निकलता है इसकी एफिकेसी कम होती जाती है। तो जो एक अडल्ट है या दस साल पंद्रह साल का बच्चा है, वो ये सोचे कि उसके पेरेंट्स से सोचे कि इसको हमने बीसीजी लगवा रखा है तो टीबी नहीं होगी, ऐसा नहीं है।
ओके।
अभी नई वैक्सीन के ऊपर काफ़ी काम हो रहा है, तो देखें वो कब तक
जी।
पर ये एमडीआर टीबी है क्या?
मार्केट में आती हैं। एम डी आर टी बी क्या है? जैसे एक होती है सिंपल टीबी, जैसे डॉक्टर ने बताया कि सिंपल टीबी है, छः महीने की दवाई दी ठीक हो गया।
हम्म हम्म। हम्म।
एम डी आर का मतलब मल्टी ड्रग रेजिस्टेंस टीबी, कि जो टीबी की जो बेसिक दवाइयाँ हैं वो काम करना बंद कर देती हैं।
ओके।
और ये होती क्यों है कि जब पेशेंट ने दवाई ली, छोड़ दी, ली, छोड़ दी, या कुछ समय ली उसके बाद फिर लेना बंद कर दिया दवाई को, या ठीक से डोज उसकी ठीक से नहीं ली, या कई बार डॉक्टर्स को ठीक से नहीं पता होता कि कितने दवाई देनी है, क्या करना है, तो फिर ये सिंपल टीबी एमडीआर टीबी के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाती है।
हम्म। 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 ओके डॉक्टर पारुल, अगर इलाज पूरा हुआ है, पूरा कोर्स लिया है मेडिसिन्स का किसी पेशेंट ने, वो पूरी तरीके से क्योर हो गया, क्या चांसेस हैं कि दोबारा उसको टीबी हो सकता है?
डेफिनेटली दोबारा टीबी हो सकता है। अगर आपने कोर्स नहीं पूरा किया है तो चांसेस ज़्यादा हैं, लेकिन पूरा किया है तो उसके बावजूद भी आपको दोबारा टीबी हो सकता है। रादर जिसको एक बार टीबी हुआ है, शोध बताता है कि उसको दोबारा टीबी होने का 4.5% के अराउंड रिस्क रहता है।
ओके।
दोबारा टीबी के दो कारण हो सकते हैं। जिन्होंने तो दवाई कंप्लीट नहीं की होती है तो उनमें रीएक्टिवेशन होता है, मतलब वही कीटाणु रीएक्टिवेट हो गया।
हम्म। हम्म।
लेकिन जिन्होंने दवाई कंप्लीट की है उनमें री इन्फेक्शन हो सकता है, लेकिन आप फिर से इन्फेक्ट हो गए, तो ये दोनों फॉर्म्स फिर से हो सकती हैं।
जी चलिए मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल चलते हैं, जहां से डॉक्टर प्रदीप हैं फोन लाइन पर। हेलो
मैं डॉक्टर प्रदीप साहू बोल रहा हूँ भोपाल से।
जी।
मेरा प्रश्न आपकी डॉक्टर टीम से यह है कि जो टीबी है अलग अलग ऑर्गन्स का, कई ऑर्गन्स का टीबी होता है, उसका कॉजल ऑर्गेनिज्म सेम बैक्टीरिया होता है, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस।
जी।
तो अलग अलग ऑर्गन्स के होने वाले टीबी के इनिशियल वार्निंग सिम्टम्स क्या होते हैं?
जी डॉक्टर साहब,
ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ये सारा डिपेंड करेगा कि किस ऑर्गन की टीबी है। अगर दिमाग की टीबी हुई है तो जैसे हेडेक है, वॉमिटिंग है, या पेशेंट को ऐसे मिर्गी का दौरा आता है, इस तरह से आ सकता है। अगर हड्डी की टीबी है तो हड्डियों के अंदर दर्द आ जाएगा, वहाँ स्वेलिंग आ सकती है। अगर पेट की टीबी है तो पेट में दर्द रहेगा, भूख नहीं लगेगी, या उसको ये जो है डायरिया टाइप का इस तरह के सिम्टम्स आ सकते हैं। तो ये डिपेंड करेगा कि शरीर के कौन से हिस्से में टीबी है, एंड टीबी शरीर के किसी भी हिस्से को इन्वॉल्व कर सकता है।
हम्म।
अच्छा,
ओके।
कि राइट हम कहते हैं सिर से लेके और पैर के नखून तक कहीं भी टीबी हो सकती है, तो उसके हिसाब से उसको सिम्टम्स
ओके।
तो इसलिए इलाज बहुत ज़रूरी है।
आएंगे। इलाज बहुत ज़रूरी है,
जी।
पर डॉक्टर साहब प्रिवेंशन भी ज़रूरी है। अब मान लीजिए किसी को टीबी है और मान लो मैं सिनेमा हॉल जाता हूँ, मैं मॉल में जा रहा हूँ, मेट्रो में ट्रैवल कर रहा हूँ, तो फिर क्या मुझे भी खतरा है वो इन्फेक्शन होने का?
देखिए, इसीलिए कहते हैं कि टीबी एक सिर्फ निजी रोग नहीं है, टीबी एक सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है, क्योंकि ये एक कम्युनिकेबल डिजीज़ है। तो अगर आप बीमार हैं तो आप इलाज नहीं करा रहे हैं तो आप सोशली भी रिस्पॉन्सिबल हैं, क्योंकि आप दूसरों को इन्फेक्ट कर सकते हैं।
हम्म।
अगर आप जा रहे हैं कहीं पे भी और टीबी का कोई पेशेंट है तो वैसे आपके अगर आप इन्फेक्ट हो जाते हैं तो टेन परसेंट लाइफ रिस्क होता है कि आपको डिजीज़ हो गई।
हम्म। हम्म।
अगर आप नॉर्मल हैं, अगर आप डायबिटिक हैं तो वही रिस्क बढ़कर थर्टी परसेंट हो जाता है, और अगर एच I we infected है तो seven to ten percent per year हो जाता है। तो इसलिए प्रिकॉशंस डेफिनेटली हैं। अगर आप पेशेंट हैं और आपको पता है आपको पल्मोनरी ट्यूबरक्लोसिस है तो आपको मास्क यूज़ करना चाहिए, वो बेस्ट प्रिवेंशन के लिए होगा।
जी। और डॉक्टर, अगर फर्टिलिटी की बात करें तो क्या टीबी की वजह से फर्टिलिटी पर असर पड़ता है?
बिल्कुल फ़र्क पड़ता है। और बल्कि टीबी कहते हैं one of the commonest cause of infertility in our country is tuberculosis.
okay.
तो जो भी इनफर्टिलिटी के जो जिनमें कि जो लेडीज़ कंसीव नहीं कर रही हैं, बाकी टेस्ट तो उसके होते ही होते हैं, हस्बैंड के भी होते हैं, और साथ में जितने गायनेकोलॉजिस्ट हैं वो टीबी भी माइंड में रखती हैं वो कि कहीं टीबी के वजह से तो नहीं है, क्योंकि बड़ा हमारे देश में बहुत ही कॉमन रीज़न है टीबी का, ये इनफर्टिलिटी का।
हम्म। ओके। हम्म हम्म। हम्म हम्म। आ, क्या ये हेरिडिटरी भी होता है?
जी नहीं, ये लोगों की भ्रांति है कि टीबी हेरिडिटरी है। वो बात अलग है कि फैमिली में इसलिए देखी जाती है कई बार कि कुपोषण है, पूरी फैमिली में कुपोषण है, छोटे छोटे घरों में इकट्ठे रह रहे हैं वो, तो उस वजह से एक ही फैमिली के मल्टीपल लोगों को हो जाती है, बट ये हेरिडिटरी नहीं है।
हम्म। ओके।
जी डॉक्टर पारुल हिसार से कॉलर हैं।
ओके।
Hansraj ji good morning.
Good morning sir. मेरी मिसेज को लंग्स इन्फेक्शन है, एलर्जी टाइप से। हेलो।
जी अप, अपना प्रश्न दोबारा पूछें।
अ, मेरी मेरी मिसेज को लंग्स इन्फेक्शन है, वो उसमें ये है कि उसको जैसे दमा टाइप से होता है ना, कोई भी धूल मिट्टी या इस टाइप से एलर्जी टाइप से है।
अच्छा। अच्छा। जी क्या उम्र है आपकी मिसेस की?
क्या इलाज उसका, क्या प्रिकॉशन?
उम्र कितनी है आपकी मिसेस की?
Fifty year.
Fifty years. Doctor साहब
देखिए, दमा टीबी से बिल्कुल अलग है, पर आप अगर पूछना चाहते हैं कि अगर वो एलर्जिक हैं, देखिए एलर्जी का कोई परमानेंट इलाज नहीं होता है। एलर्जी से बचने का सबसे अच्छा तरीका है जिस चीज़ से एलर्जी है आप दूर रहिए, धूल, मिट्टी, धुआं, इससे आप बचाव रख सकते हैं, तो ये आपकी मदद करेगा।
लेकिन जैसे फिफ्टी इयर्स के हैं, क्या टीबी किसी एक खास उम्र को होती है, पुरुष महिला या किसी को भी हो सकती है?
टीबी किसी को भी हो सकती है, कुछ लोग वनरेबल होते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, टीबी किसी को भी हो सकती है।
अच्छा,
तो रिस्क फैक्टर क्या है, मतलब कौन सा एज ग्रुप या कौन सा ऐसा जेंडर है जो रिस्क पे रहता है टीबी के लिए?
देखिए, इसमें एज और जेंडर से ज़्यादा डिपेंड करता है। जो इसके चार पाँच छः जो मेन माने जाते हैं, एक तो है कुपोषण, मेल न्यूट्रिशन, एक डायबिटीज़, एक एचआईवी, एक स्मोकिंग,
जी। ओके। हम्म। ओके।
अच्छा, अच्छा।
एक अल्कोहलिज्म, ये तो पांच हो गए मेन। उसके अलावा और दूसरी चीज़ें भी हैं कि जो टीबी में वो करती हैं, टीबी को लाने में, शरीर के अंदर इन्फेक्ट करने में, बट ये पांच चीज़ें ऐसी हैं जो कि जिन जिन लोग जो जिनको ये होगा उनमें टीबी होने के चांस बढ़ जाते हैं।
जी डॉक्टर साहब, अब जैसे आपने कहा दवा छः महीने देनी है, अगर मान लो लक्षण किसी के एक महीने बाद नहीं है तो भी उसको छः महीने दवाई लेनी है?
जी।
बिल्कुल लेनी है, क्योंकि ये लक्षण तो आम मरीजों में करीब नाइन्टी परसेंट लोगों में एक महीने में लक्षण ठीक हो जाते हैं, उसके बाद वो दवाई लेनी छोड़ देते हैं।
अच्छा, हम्म,
अब उसमें जो रीज़न है लेने का कि जो कीटाणु इधर उधर छुपे हुए हमारे शरीर के अंदर, उनको हमें ख़त्म करना है ताकि टीबी दोबारा से ना हो जाए। इसलिए यह है कि डॉक्टर को भी मरीज़ को बताना चाहिए कि क्यों छः महीने लेनी है, क्योंकि ठीक होते मरीज़ सोचता है कि मैं अब ठीक हो गया हूँ अब, तो उसको पूरा छः महीने का इलाज करना है ताकि सारे कीटाणु शरीर से वो ख़त्म हो जाए।
राइट। और एमडीआर में फिर ये अवधि बढ़ जाती है थोड़ी।
एमडीआर में अवधि बढ़ जाती है। अभी तक कन्वेंशनल जो एमडीआर की ट्रीटमेंट है वो है अठारह महीने से बीस महीने, कुछ करे में, में ग्यारह महीने की भी है।
अच्छा,
अब शोध चल रहा है जिसमें कि छः महीने से नौ महीने तक इसको लाने की कोशिश की जा रही है।
पर डॉक्टर साहब ये तो महंगी होगी दवा, तो क्या कोई नेशनल प्रोग्राम है जिसमें कि ये मिल जाए दवा?
ओके।
हाँ, दवाई काफ़ी महंगी है। तो हमारा जो नेशनल प्रोग्राम है, नेशनल टीबी एलिमिनेशन प्रोग्राम, उसमें बिल्कुल मुफ्त की दी जाती है और वो जगह जगह उसके केंद्र बने हुए हैं, सेंटर बने हुए हैं पूरे देश में, पहाड़ी इलाकों में, गांव में, शहरों में, और वहाँ बिल्कुल मुफ्त दी जाती है।
जी।
जी
जी।
अच्छी क्वालिटी की दवाई है वो।
जी
जी। अ, तो डॉक्टर, अ, अगर किसी को टीबी का इलाज कराना है, डायग्नोस करवाना है, तो वो कहाँ सबसे पहले अप्रोच करे?
जो भी आपके पास का हेल्थ सेंटर है, जो प्राइमरी हेल्थ सेंटर है, हर जगह पर जो है केंद्र बने हुए हैं, वहाँ पर बलगम की जांच उपलब्ध है। सरकार ने जगह जगह पे, छोटी से छोटी जगह पर पीएचसी भी जिसको हम कहते हैं, वहाँ पर भी उपलब्ध है कि आपके बलगम की जांच हो पाए।
हम्म, हम्म।
जी।
ओके।
चलते चलते एक और कॉलर है, उनका भी सवाल ले लेते हैं। हेलो,
हाँ नमस्ते सर।
नमस्कार जी, अपने टेलीविजन का वॉल्यूम कम कर दीजिए और जल्दी से सवाल पूछिए।
सवाल हमारा है कि हमारे मिस्टर को ना दो साल पहले टीबी हुआ था। हेलो सर।
जी।
जी।
हाँ तो उनका टीबी तो डॉक्टर बोले नहीं जा रही।
जी। डॉक्टर साहब?
क्या क्वेश्चन क्या है इनका कि टीबी नहीं जा रही उनकी?
जी, टीबी नहीं जा रही है
हाँ।
आटे की चक्की है उनकी।
और आटे की चक्की है।
हाँ, तो वैसे आटे की चक्की का इस सच को डायरेक्ट लिंक टीबी से नहीं है, और टीबी नहीं जा रही है तो देखना पड़ेगा कि दवाई ठीक से ले रहे हैं कि नहीं ले रहे, दवाई जो दी गई है ठीक दी गई है कि नहीं दी गई है, उसकी मात्रा भी ठीक है कि नहीं है, ये सारी चीज़ें चेक करनी पड़ेंगी। ऐसा नहीं है कि आटे की चक्की वालों की टीबी ठीक नहीं होती है, ऐसा नहीं है, ठीक हो जाएगी वो।
जी जी, चल चलते हमें घबराना नहीं है ट्यूबरकुलोसिस से, आज उसका पूरा इलाज है।
जी।
क्या टिप्स देंगे आप जाते जाते?
अगर आपको टीबी है तो उसका इलाज करवाइए। इलाज जगह जगह पे उपलब्ध है, मुफ्त उपलब्ध है, तो इलाज से मत डरिए, टीबी से डरिए। अगर आप इलाज करेंगे तो आप डेफिनेटली ठीक हो सकते हैं।
Thank you very much doctor Parul, thank you very much doctor Rupak Singla, आज कार्यक्रम में आके ट्यूबरकुलोसिस में जागृति देने के लिए।
Thank you, thank you so much, thank you.
Thank you, thank you, thanks.
Thank you.